में हम लोगों ने अपनी चीज़ आगे कंटिन्यू की थी, ठीक है। रिडक्शन मेथड्स को हमने स्टार्ट किया था, जिस रिडक्शन मेथड में हम लोग इन दो रिड्यूसिंग एजेंट की मदद से किस तरीके से कार्बोनिल ग्रुप्स को रिड्यूस कर सकते हैं और उनसे अल्कोहल प्रिपेयर कर सकते हैं, ये वाली चीज़ देखी थी। जैसे L A H lithium aluminium hydride और तुम्हारा था N A B H four, sorry हाँ N A B H four sodium borohydride. तो इन लोगों की मदद से किस तरीके से Carbonyl कंपाउंड का रिडक्शन करना है, ये वाला पार्ट हमने प्रीवियस वीडियो में देख लिया। और इन रिएक्शंस की कुछ लिमिटेशंस देखी कि ये लोग डबल बॉन्ड को रिड्यूस नहीं कर पाते हैं, बट अगर पीएच अगर बीटा पोजीशन पे मौजूद हो तो एल ए एच रिड्यूस कर लेता है, but N A B H four नहीं करता, ठीक है। वो सब एक बार रिवाइज कर लेना, क्योंकि रिवाइज करते रहते हो तो चीज़ें याद रहती हैं, अदरवाइज कैसे भूल जाते हो। अब देखो सेकेंड मेथड हम लोगों को जो पढ़नी है, इस मेथड की मैकेनिज्म भले ही तुम्हारे सर के ऊपर से उड़ जाए चलेगा, but as usual end result याद होना चाहिए। जैसे एल ए एच और N A B H four, ठीक है, इसका जो एंड रिजल्ट है वो एंड रिजल्ट क्या था कि जो ऑक्सीजन के साथ जो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ रहता है वो कहाँ से आता है, सॉल्वेंट से आता है, और जो हाइड्रोजन तुम्हारे कार्बन से जाके कनेक्ट होता है वो कहाँ से आता है, आपके रिएजेंट से आता है। तो बस वो रूल्स तुम्हें पता होने चाहिए और उस रिएक्शन में किस स्पीशीज़ का क्या रोल है, ये सारी बातचीत। तो अभी देखो जो हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन कर रहे हैं, इस नेक्स्ट रिएक्शन का नाम है Bouveault, ठीक है, नाम इसका थोड़ा सा अजीब है। और उसके बाद Blank reaction, Bouveault Blank reaction, जिसे शॉर्ट फॉर्म में तुम लोग बी बी आर भी कह सकते हो या फिर बी बी रिएक्शन कह सकते हैं। अब इस रिएक्शन की खास बात ये है कि ये L A H and N A B H four के जैसे सारे कार्बोनिल कंपाउंड्स को रिड्यूस नहीं करता है। इस बी बी रिएक्शन के लिए जो सबस्ट्रेट तुम लोगों को नीड रहेगी या फिर जो सबस्ट्रेट ही इनके साथ काम कर पाएंगे वो एक्चुअल में होते हैं अल्डिहाइड्स, ठीक है। जैसे एल ए एच और N A B H four डालने पे अल्डिहाइड वन डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता था, वैसे इस चीज़ का भी सबस्ट्रेट अल्डिहाइड रहेगा। और उसके बाद रहेगा फिर कीटोन और ईस्टर्स। तुम इनमें से कोई भी सबस्ट्रेट यूज़ करो, तुम्हारे पास एंड प्रोडक्ट क्या आने वाला है, अल्कोहल्स आने वाला है। अब जैसे जो मान लेते हैं मैंने ये अल्डिहाइड लिया है R C double bond O और ये एच, ठीक है। तो अगर मैं इसको कल के ही ट्रिक से करूँ तो रिडक्शन आप चाहें किसी भी रिड्यूसिंग एजेंट को लेकर करो, ट्रिक्स ऑलमोस्ट सभी के लिए सेम ही रहती है, ऑलमोस्ट क्या 99% सेम होती है, वन परसेंटेज में वो वेरी कर सकती है। तो यहाँ पे क्या करते थे हम लोग, ये बॉन्ड को तोड़ के ऊपर एक हाइड्रोजन नीचे एक हाइड्रोजन, तो वही काम यहाँ पे भी करना है।
क्या हो जाएगा इससे R C H two O H, ठीक है। वैसे ही तुम्हारे पास एक कीटोन होगा R C double bond O और यहाँ पे आर, यहाँ पे अगेन तुमने एक रिड्यूसिंग एजेंट डाला और यहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट डालने के बाद अगेन वही ट्रिक, ऊपर में एच नीचे में एच, तो ये चीज़ हो जाएगी आर सी एच और यहाँ पे ओ एच और यहाँ पे आर, ठीक है। तो ट्रिक में कोई वेरिएशन नहीं आएगा, वही आपको ट्रिक लगानी है, लेकिन यहाँ पे एक रूल में वेरिएशन आएगा, वो रूल भी मैं अभी बता देती हूँ। पहले मैं ईस्टर का रिड्यूसिंग एजेंट के साथ किस तरीके से रिएक्शन होगा इस पे हम बातचीत कर लेते हैं, ठीक है। देखो वो चीज़ इस तरीके से कि अगर मान लेते हैं तुम्हारे पास ईस्टर है, तो तुम्हें याद होगा कि कल जब हम लोग एल ए एच और N A B H four डाल रहे थे, तो जो ईस्टर में ओ आर डैश वाला ग्रुप था वो पूरा का पूरा ग्रुप अल्कोहल फॉर्म कर रहा था, बराबर। तो वैसे ही यहाँ पे ये पूरा का पूरा ग्रुप क्या फॉर्म कर लेगा, अल्कोहल। तो ये चीज़ हो गई आर डैश ओ एच, और ये वाला जो तुम्हारा पीछे का पार्ट था ये इनिशियली फॉर्म करता है अल्डिहाइड। तो यहाँ पर भी ऐसे ही होगा, यहाँ पे अल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा और उसके बाद जब ये अल्डिहाइड बन जाता है तो इस अल्डिहाइड को हम लोग फिर से रिड्यूस करते हैं और फिर से रिड्यूस करने के बाद ये फाइनली कन्वर्ट होता है तुम्हारे अगेन, जैसे फर्स्ट स्टेप पे मैंने अल्कोहल में कन्वर्ट किया है तो उस तरीके से ही अल्कोहल में। तो ईस्टर का जो ओ आर डैश वाला पार्ट है, एक अल्कोहल वहाँ से भी बनता है और प्लस आपका एक अल्कोहल कहाँ से क्रिएट हो जाता है, जो अल्डिहाइड बनता है उसका फर्दर रिडक्शन करने पर। तो जो बीबी रिएक्शन है, इस बीबी रिएक्शन में भी वही ट्रिक फॉलो करोगे, हाँ, बट यहाँ पे तुम्हारे जो रिएजेंट है, ठीक है, वो चेंज हो जाएगा। अभी इस क्वेश्चन में हम लोग ने सबस्ट्रेट पे बातचीत कर ली कि सबस्ट्रेट इसमें अल्डिहाइड हो सकता है, कीटोन हो सकता है, ईस्टर हो सकता है। प्रोडक्ट पे बातचीत कर ली है कि यहाँ पे अल्कोहल बन सकता है। व्हाट अबाउट रिएजेंट, यहाँ पे रिएजेंट क्या है हम लोगों के पास? तो तुम ये देखो कि यहाँ पे जो हम लोग रिएजेंट यूज़ करते हैं वो सोडियम मेटल यूज़ करते हैं। अब सोडियम मेटल के बारे में एक इन्फॉर्मेशन मैं तुम्हें दे देती हूँ कि इस क्वेश्चन में सोडियम मेटल क्या करेगा। जैसे हम लोगों ने वर्ट्स रिएक्शन पढ़ी थी तो उसमें सोडियम मेटल क्या करता था, आपको आयनाइज होता था और फिर क्या करता था, तुम्हें एक इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करता था, राइट। एक इलेक्ट्रॉन की सप्लाई आती थी सोडियम मेटल से। तो यहाँ पर भी जो सोडियम का मेटल है, ये सोडियम का मेटल आयोनाइज होगा और आयोनाइज होने के बाद ये क्या प्रोवाइड करेगा, एक इलेक्ट्रॉन। तो ये जो तुम्हें इलेक्ट्रॉन मिल रहा है, ये इलेक्ट्रॉन एक्चुअल में इस क्वेश्चन में क्या करता है, अटैक करता है। किस पे अटैक करता है, ऑन कार्बोनिल कार्बन, मतलब जो आपका सी डबल बॉन्ड ओ वाला ग्रुप है, ठीक है, ये जो सी डबल बॉन्ड ओ वाला ग्रुप है इसमें जो पार्शियल पॉजिटिव है इस पे ये इलेक्ट्रॉन अटैक करेगा। एंड इस इलेक्ट्रॉन का सोर्स क्या है, सोडियम।
ठीक है, तो सोडियम का रोल पता चल गया। इस क्वेश्चन में मुझे सॉल्वेंट भी देना पड़ता है। अब यहाँ पे हम लोग सॉल्वेंट के रूप में किसको यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे जो हम लोगों को सॉल्वेंट की नीड होती है, सॉल्वेंट की एक्चुअल में नीड हमारी पूरी करता है अल्कोहल। ठीक है, यहाँ पे हम लोग सॉल्वेंट पे जैसे किसको यूज़ करते हैं, अल्कोहल। तुम टर्शियरी ब्यूटाइल अल्कोहल यूज़ कर सकते हो, प्रोपेनॉल यूज़ कर सकते हो, इथेनॉल यूज़ कर सकते हो, एन ब्यूटेनॉल यूज़ कर सकते हो, मतलब किसी भी प्रकार का अल्कोहल ऑलमोस्ट यूज़ कर लो। हाँ, बट बहुत बड़ा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा हिंडर, अदरवाइज स्टेरिक हिंड्रेंस जैसे फैक्टर फिर आ जाते हैं रोल में। लेकिन अल्कोहल हम यूज़ कर रहे हैं। अब देखो जो तुम्हारे पास अल्कोहल होता है वो क्या होगा, आर ओ एच। तो यहाँ पे क्या उस अल्कोहल के अंदर के आर का या उस अल्कोहल के अंदर के ओ का या उस अल्कोहल के अंदर के एच का कोई भी रोल है क्या? तो बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे अल्कोहल का सिर्फ एक ही काम होता है कि आपकी इस रिएक्शन में वो क्या करता है, आपको प्रोवाइड करके देता है एच प्लस। ठीक है, वो यहाँ पे क्या प्रोवाइड करके देता है तुम्हें, एच प्लस प्रोवाइड करके देता है। ये बस याद रखना है कि अल्कोहल का यहाँ पे काम क्या है, एच प्लस है। इसीलिए इस क्वेश्चन में हम लोग ये कहेंगे कि ये तुम लोगों का ये एक तरीके से प्रोटिक सॉल्वेंट है। ठीक है, तो ये हमारे पास सबस्ट्रेट पता चल गया, अल्डिहाइड, कीटोन्स, ईस्टर्स प्रोडक्ट बनने वाले हैं, अल्कोहल्स, रिएजेंट हमने ढूंढ लिया है क्या है, और सॉल्वेंट यूज़ कर दिया है। अब इस रिएक्शन की जो मैकेनिज्म होती है वो एक्चुअल में जो फॉलो होती है वो सेट मैकेनिज्म को फॉलो करता है। ये सेट मैकेनिज्म का मतलब होता है, इसका फुल फॉर्म मैं बता देती हूँ, सिंगल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर। ठीक है, जैसे S N one, S N two है ना, E one, E two mechanism को हमने नाम ये सेट मैकेनिज्म फॉलो करेगा। ये याद नहीं भी रहा तो भी चलता है। ठीक है, अब इसकी एक बार हम लोग मैकेनिज्म पे बातचीत कर लेते हैं, फिर इसके रूल को हम लिखेंगे और फिर बस खत्म। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करती हूँ कि लेट से हमारे पास जो सबस्ट्रेट है वो अल्डिहाइड है। मैं तुम्हें अल्डिहाइड के लिए करके दिखा रही हूँ, कीटोन के लिए तुम खुद मैकेनिज्म लिख लेना, क्योंकि अल्डिहाइड और कीटोन में बस क्या फ़र्क है, मैं एक तरफ हाइड्रोजन दूंगी, तुम हाइड्रोजन के बदले वहाँ पे एक कार्बन की चेन यानी कि आर डैश लगा देना। ठीक है, तो कीटोन का तुम बना लेना, मैं अल्डिहाइड कर देती हूँ और ईस्टर वाला पार्ट कर देती हूँ, क्योंकि ईस्टर वाला पार्ट थोड़ा अलग है। ठीक है, उसमें स्टेप्स ज़्यादा होती हैं। तुम समझ गए होगे कि क्यों ईस्टर्स में स्टेप ज़्यादा होती है, क्योंकि पहले सारी स्टेप्स करके हम ईस्टर्स को अल्डिहाइड में लाएंगे और फिर वापस से उस अल्डिहाइड को कन्वर्ट करेंगे अल्कोहल में, तो ऑब्वियसली उसमें नंबर ऑफ स्टेप्स ज़्यादा होंगी। तो लेट से हमारे पास एक अल्डिहाइड है R C double bond O और ये लेट से एच। ठीक है, इस अल्डिहाइड में जो मेरे पास सोडियम था, ठीक है, जिस सोडियम ने मुझे एक इलेक्ट्रॉन सप्लाई किया, वो एक इलेक्ट्रॉन मेरे पास अवेलेबल है। अब उस एक इलेक्ट्रॉन का मुझे करना क्या है, तो देखो इस तरीके से पहले चीज़ें होती हैं कि लेट से यहाँ पर हम लोगों के पास Na plus है और मान लेते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स है। चार्जेस मार्क कर देते हैं पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव। अब इस रिएक्शन की खास बात ये रहती है कि इसमें ये जो तुम्हारा पाई बॉन्ड है ना, इसका एक्चुअल में होमोलिटिक फिजन होता है। अब होमोलिटिक फिजन करने के लिए हमें पता है क्या क्या कंडीशंस हम यूज़ कर सकते हैं। पांचों कंडीशन एक साथ यूज़ करेंगे ऐसा नहीं होता, बट पांचों में से कोई, जैसे हेल्पर वर्ड याद आ गया होगा तुम्हें, हीट, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी, लाइट, परऑक्साइड या फिर कोई रेडिकल। तो यहाँ पे होमोलिटिक फिजन होता है और जिसकी वजह से ये वाला एक इलेक्ट्रॉन तुम्हारे ऑक्सीजन पे शिफ्ट होता है और ये वाला एक इलेक्ट्रॉन किस पे शिफ्ट हो जाता है, कार्बन पे शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। उधर मैंने कंप्लीट एरो दे दिया, वो कंप्लीट एरो नहीं है, वो तुम लोगों का आधा ही एरो आएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो चीज़ बनी वो क्या बनी, आर, उसके बाद सी, सी के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन और डबल बॉन्ड की जगह वहाँ पे आ गया तुम्हारे पास सिंगल बॉन्ड और ऊपर में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के पास पहले से देखो उसके दो लोन पेयर्स तो रहते ही है, एक फ्री रेडिकल के जैसे यानी कि और इलेक्ट्रॉन के जैसे ये भी आ गया। फिर यहाँ पे तुम्हारे पास हाइड्रोजन। अब जब ये स्पीशीज फॉर्म हो जाएगी तब तुम्हारा पास जो ये सोडियम है और जो इलेक्ट्रॉन है, ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है ये फटाक से अटैक कर देगा तुम्हारी इस पोजीशन को, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन अटैक करेगा इस पोजीशन को, ये यहाँ पे करके कि मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, बॉन्ड फॉर्म कर लेता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे वो वाली चीज़, अच्छा रुको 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 एक मिनट, दो मिनट रुको, ठीक है। ये वाला इलेक्ट्रॉन सबसे पहले जाएगा, ये तुम्हारे किस नाम पर, इलेक्ट्रॉन्स के ये ऑक्सीजन पे, और उसको दे देगा एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो उसको एक इलेक्ट्रॉन देने के बाद देखो ये सिचुएशन किस तरीके से हो जाएगी, आर सी और यहाँ पे हो जाएंगे तुम्हारे पास टोटल कितने पेयर, तीन पेयर, जिसकी वजह से ऑक्सीजन पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, सी पे अभी भी वो बेचारा एक ऑड इलेक्ट्रॉन है, ये ऐसे। और साथ ही साथ में अब नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो ये सोडियम प्लस है ना, जो सोडियम प्लस और इलेक्ट्रॉन थे, वही सोडियम प्लस क्या करेगा, जैसे ही ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा तुरंत ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाने में वो इंटरेस्टेड रहेगा, ठीक है। मैकेनिज्म मैं तुम्हें सिर्फ रूल कैसे आया ये समझाने के लिए बता रही हूँ, हमें याद एक्चुअल में रूल ही करना है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ कैसी हो जाएगी, आर सी, ऊपर में आ जाएगा ऑक्सीजन, ये इस तरीके से ओ नेगेटिव और यहाँ पे आ गया एन ए प्लस, ठीक है, ये ऐसा। और उसके बाद नीचे में ये हाइड्रोजन और ये इलेक्ट्रॉन। तो जैसे यहाँ पे एक सोडियम के साथ पहला इलेक्ट्रॉन गया था आपके ऑक्सीजन पे, यहाँ पे हम लोग एक और सोडियम का मॉलिक्यूल कैसे, मतलब सॉरी एटम हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं, तो वो सोडियम Na plus और साथ ही साथ में इलेक्ट्रॉन। तो अब लेकिन जो ये इलेक्ट्रॉन है, अब ये इलेक्ट्रॉन एक्चुअल में कहाँ पे जाके सप्लाई होगा, इस कार्बन पे। तो जब ये इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पे सप्लाई हुआ तो देखो ये चीज़ किस तरीके से में कन्वर्ट हो गई होगी, ये तुम्हारा कन्वर्ट हो गया होगा ऐसे आर सी, यहाँ पे आपके दोनों इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज, ऊपर में ओ नेगेटिव और यहाँ पे Na plus और यहाँ पे आ गया एच। अब ध्यान दो, हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ किया है हम लोगों का अल्कोहल, ठीक है, ऑब्वियस है। तो जब मैं यहाँ पे अल्कोहल डालती हूँ, ठीक है, इस स्टेप में लेट से हमने कोई अल्कोहल डाला है आर डैश ओ एच, तो इस अल्कोहल में जो ये एच है ना, ये एच एक्चुअल में जाके लग जाता है इस ओ के बाद और वो Na को बाहर निकाल देता है। बाय प्रोडक्ट्स के साथ क्या हो रहा है वो नहीं देख रहे हैं। तो ये बन जाएगा आर सी ओ एच, यहाँ पे एच आ गया और अगेन यहाँ पे देखो नेगेटिव चार्ज अभी भी है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होती है, उस नेक्स्ट स्टेप में फिर से एक और सेकेंड अल्कोहल का मॉलिक्यूल, चाहो तो तुम एक ही स्टेप पे कर सकते थे, एक और अल्कोहल का मॉलिक्यूल है जहाँ पे एच है, ये वाला इस कार्बन पे जाके लग जाएगा, तो ये वाली चीज़ कन्वर्ट हो जाएगी आर सी, ऊपर में ओ एच, यहाँ पे एच और ये यहाँ पे एक और एच। तो देखो ये चीज़ कैसे में कन्वर्ट हो गई R C H two O H. ध्यान अगर दोगे तो इनिशियली मैंने जो लिखा था कि जो आपके पास अल्डिहाइड होता है वो R C H two O H में कन्वर्ट होता है, तो इस तरीके से तुम्हारा ये जो चीज़ है R C H two O H में कन्वर्ट हो गई। कीटोन्स के लिए ये वाली चीज़ तुम लिख लेना। ईस्टर्स के लिए देखो मैं ये बता दे रही हूँ कि ईस्टर्स में किस तरीके से होता है, क्योंकि ईस्टर्स में ऑब्वियस है कि तुम लोग को नंबर ऑफ स्टेप्स ज़्यादा लिखनी पड़ेगी। तो इनडायरेक्टली अल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स में हमने ये जान लिया कि हमें अल्कोहल जो है वो टू टाइम्स लगने वाला है और इवन सोडियम भी आपको यहाँ पे टू टाइम्स लगेगा। And what about esters, esters के बारे में जानते हैं। तो लेट से मैंने एक ईस्टर ले लिया इस तरीके से, R C double bond O, यहाँ पे ओ और यहाँ पे आ गया आर डैश, ठीक है। सबसे पहली स्टेप हमको पता है कि क्या करनी है। सबसे पहली स्टेप में ये जो होमोलिटिक फिशन होगा तो ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होगा। साथ ही साथ में जो तुमने सोडियम प्लस और वो जो इलेक्ट्रॉन लिया है उसमें से ये इलेक्ट्रॉन पहुंचेगा यहाँ पर। तो इस तरीके से जो तुम्हारा ऑक्सीजन है उस ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज आ जाने वाला है, ऑक्सीजन पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा और ऑक्सीजन पे जैसे ही निगेटिव चार्ज आएगा ऑक्सीजन तुरंत वाली चीज़ क्या कर लेगा, इस तरीके से बॉन्ड फॉर्मेशन कर लेगा आपके Na plus के साथ। तो यहाँ पे सी के ऊपर एक ऐसा डॉट और ये ओ आर डैश। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आपको दे देते हैं एक अल्कोहल का मॉलिक्यूल। तो जैसे ही तुम यहाँ पे अल्कोहल दोगे, let's say R double dash O H, ठीक है, तो जैसे ही तुमने अल्कोहल दिया क्या होगा, ये जो एन ए प्लस है ये हटेगा और उसकी जगह एच आ जाएगा। तो आर सी ऊपर में आ गया ओ एच, यहाँ पे आ गया ओ और यहाँ पे आ गया आर डैश और यहाँ पे तुम्हारे पास ये एक डॉट। अब फिर से एक और सोडियम का यहाँ पे हम लोग एटम यूज़ करते हैं। तो जैसे ही तुम सोडियम का यहाँ पे एटम यूज़ करोगे तो सोडियम का एटम अगेन तुम्हें एक इलेक्ट्रॉन सप्लाई करेगा।
तो सोडियम के एटम से जैसी वो एक इलेक्ट्रॉन है, वो इलेक्ट्रॉन फटाफट जाएगा कार्बन के पास और वहाँ पे कार्ब अनायन क्या हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, C O H O R dash और यहाँ पे ये कार्बन आयन। अब जब हमने अल्डिहाइड की मैकेनिज्म लिखी तब यहाँ पे जो ये कार्बन आयन तुम्हारे पास क्रिएट हुआ था तो तुरंत ही हमने उसको अल्कोहल का मॉलिक्यूल देके वहाँ पे क्या लगा दिया था, आप लोगों का एच लगा दिया था। लेकिन यहाँ पे तुम तुरंत ही वहाँ पर उस चीज़ को अल्कोहल का मॉलिक्यूल नहीं दोगे, क्योंकि अब तुम यहाँ चेक करो कार्बन के ऊपर एक ओ OH का भी बॉन्ड है और कार्बन के साथ एक आपका ऑक्सीजन का भी बॉन्ड है, तो एच मतलब ओ आर बॉन्ड भी है। तो जब एक ही कार्बन पे ओ OH का बॉन्ड और ओ आर का बॉन्ड अगर दोनों साथ साथ आ जाए तो हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि वो चीज़ अनस्टेबल होती है और वो उस चीज़ को क्या करेगा, हटाएगा। याद करो ग्रिग्नार्ड में भी हम इस एक्स्ट्रा चीज़ को हटाते थे, तो ये एक्स्ट्रा चीज़ जब हटेगी तो कैसे हटेगी, ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स है ये ऑक्सीजन अपने साथ लेके बाहर निकलेगा और साथ ही साथ में इस चीज़ को अगर मैं ड्रॉ करूँ तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स किस पे शिफ्ट होंगे, ऑक्सीजन पे। तो अगेन ऑक्सीजन पे एक नेगेटिव चार्ज क्रिएट होगा और जिस नेगेटिव चार्ज से वो क्या कर लेगा, पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेगा। ठीक है, तो ये चीज़ किस तरीके से हो जाने वाली है आप लोगों की कन्वर्ट, are वहाँ पे सी और डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा और ये तुम्हारे पास इस तरीके से नेगेटिव चार्ज वो तुम्हारा ये देखो आर डैश ओ निकल गया और आर डैश ओ के साथ और साथ साथ में कौन निकल गया आपका, यहाँ से फिर निकल गया है तुम्हारा एज वेल एज एच। तो बाहर में वो चीज़ आ गई होगी आर डैश ओ एच. ठीक है, तो याद करें कि ये जो टॉप पे लिखवा के दिया है कि ये वाला पार्ट अल्कोहल बना लेता है आर डैश ओ एच, तो देखो ये इस तरीके से इसने यहाँ पे अल्कोहल फॉर्म किया। इवन इस वाली स्टेप में जब मैंने यहाँ पे इसको इलेक्ट्रॉन दिया था, एक काम करते हैं यहाँ पे हम लोग इसको अल्कोहल भी दे देते हैं। तो अल्कोहल देने से क्या होगा, ये जो कार्बन के ऊपर का नेगेटिव चार्ज है ये हट जाएगा और इसके जगह पे क्या आ जाएगा, एच। सो यहाँ से अल्डिहाइड प्रिपेयर हुआ। तो अब इस अल्डिहाइड को फिर से तुम क्या कर सकते हो, अगेन यहाँ पे होमोलिटिक फिजन करके इलेक्ट्रॉन यहाँ, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ, और फिर से दो सोडियम के एटम्स देकर उसको कन्वर्ट कर सकते हो R C H two O H में, जैसे कि मैंने ये ऊपर वाली स्टेप में किया है। तो ईस्टर में टोटल तुम्हें कितने सोडियम लग रहे हैं, चार लग रहे हैं। ठीक है, तो ये उसकी मैकेनिज्म थी। अभी सारी मैकेनिज्म का एक वन वर्ड आंसर जो तुम्हें मुझे बताना है वो ये है कि तुम ये देखो फाइनली अल्कोहल ही बन रहा है। अब अल्कोहल में हम लोग दो हाइड्रोजन ऐड करते हैं, एक जाता है ऑक्सीजन के पास और एक जाता है कार्बन के पास। तो अब यहाँ पे देखोगे तो इस ऑक्सीजन को H किसने दिया, इस ऑक्सीजन को H दिया तुम्हारे अल्कोहल ने। ठीक है, यहाँ से R double dash O H से H गया ना वहाँ पे। इवन जो कार्बन को भी H जाता है वो भी कौन देता है, अल्कोहल। तो ये तुम्हारे N A B H four या फिर एल ए एच के जैसा नहीं है कि एक H ला रहा है सॉल्वेंट से, एक H ला रहा है रिएजेंट से।
आपकी जो ये बीबी रिएक्शन होती है, इस बीबी रिएक्शन की यही स्पेशलिटी है कि बीबी रिएक्शन में जो दो हाइड्रोजन एटम्स होते हैं, ठीक है, वो दो हाइड्रोजन एटम कहाँ वाले, एक जो कि ऑक्सीजन से कनेक्टेड है और दूसरा जो कि कार्बन से कनेक्टेड है। ये दोनों हाइड्रोजन का जो सोर्स होता है ना, वो सोर्स कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा अल्कोहल होता है। तो अल्कोहल में अगर तुम आर ओ एच के बदले आर ओ डी यूज करोगे तो तुम्हारे पास पूरी जगह ड्यूटेरियम ऐड होगा। अगर ट्रीटियम ऐड करोगे तो पूरी जगह पे फिर ट्रीटियम ऐड हो जाएगा, ठीक है। बस यही बात बतानी थी। और ये किस तरीके से अलग है आपके वाली रिएक्शन से जो हमने कल पढ़ी, उस कल वाली रिएक्शन में जो ओ एच होता था वहाँ पे जो हाइड्रोजन है वो आता था सॉल्वेंट यानी कि वाटर से, और जो कार्बन हाइड्रोजन वाला होता था वो कहाँ से आता था, तुम लोगों के रिएजेंट से, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों के दोनों ही अल्कोहल से आ रहे हैं। अल्कोहल इस क्वेश्चन का कौन है, सॉल्वेंट, यानी कि दोनों ही सॉल्वेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। अब इसके इलस्ट्रेशंस देख लेते हैं हम लोग किस तरीके से हैं। जैसे मान लेते हैं मैंने तुम्हें दिया है M E C double bond O और यहाँ पे एच, और यहाँ पे मैंने दे दिया फर्स्ट स्टेप में एन ए प्लस यहाँ पे दे दिया है कुछ पी आर ओ डी यानी कि प्रोपाइल अल्कोहल दिया है। सेकेंड स्टेप में ऑब्वियस है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मैं लिखी हूँ कि मुझे ये वाली चीज़ में दो बार एच देना पड़ेगा, उसकी नीड नहीं है। चलो अब आता हो जरा कैसे होगा। यहाँ पे कुछ नहीं, इस वाली चीज़ में हमें यहाँ तोड़ना है बॉन्ड, ऊपर में एक हाइड्रोजन नीचे में एक हाइड्रोजन, बट यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं दिया जाएगा, यहाँ पे अल्कोहल के पास ड्यूटेरियम है तो ऊपर में एक ड्यूटेरियम नीचे में एक ड्यूटेरियम, तो ये चीज़ कैसी हो जाएगी, एम ई सी ऊपर में आ जाएगा ओ डी, यहाँ आ जाएगा डी और यहाँ आ जाएगा एच, ठीक है, ये ऐसा। अब नेक्स्ट इलस्ट्रेशन ले लेते हैं। नेक्स्ट इलस्ट्रेशन कैसा रहेगा, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे एम ई, यहाँ पे एम ई, कीटोन है तो कीटोन में जैसे मैंने इस बार ले लिया यहाँ पे पोटेशियम ले लिया, अल्कली मेटल, ठीक है। हमको बस क्या चाहिए, जो एक इलेक्ट्रॉन दे, तो एक इलेक्ट्रॉन कौन देते हैं, अल्कली मेटल्स, ग्रुप वन, तो तुम सोडियम पोटेशियम सीशियम कुछ भी ले सकते हो। प्लस मैंने यहाँ ले लिया टर्शियरी ब्यूटाइल हाई आपका ये अल्कोहल, बट यहाँ पे डी है तो अगेन ये वाला बॉन्ड टूटेगा, ऊपर में एक डी नीचे में एक डी, तो ये क्या हो जाएगा, एम ई सी ऊपर में यहाँ आ जाएगा ओ डी, यहाँ आ जाएगा डी और यहाँ पे आ जाएगा एम ई, ठीक है, इस तरीके से। फिर एक ईस्टर का ले लेते हैं example, M E C double bond O दिया है, फिर ओ ई टी लिखा हुआ है, और उसके बाद यहाँ पे मैंने कर दिया सीशियम और प्लस कर दिया इथाइल अल्कोहल। तो अब देखो इस बार अल्कोहल के पास एच है, तो अब क्योंकि अल्कोहल के पास एच है इसीलिए जब बॉन्ड टूटेगा तब दोनों तरफ बताओ क्या डिस्ट्रीब्यूट होगा, एच, तो ये ओ एच और ये नीचे में भी एच। लेकिन अगेन एक बात ध्यान से देखने लायक है वो ये है कि ये वाला जो ओ ई टी है ना, ये ओ ई टी भी तो यहाँ से भाग जाएगा। तो जब ये ओ ई टी यहाँ से भाग जाएगा तो ये भी तो अल्कोहल फॉर्म करता है। तो इस ये जो अल्कोहल फॉर्म करता है इसको भी एच तुम्हारा अल्कोहल ही रहता है, यानी कि ये बन जाएगा ई टी ओ एच, ठीक है। तो ये थी तुम्हारी बीबी रिएक्शन। मैकेनिज्म में उतना मत जाना, नहीं बने कोई दिक्कत नहीं है, बस ये वाला कैसा रूल तुम्हें याद रखना है। ऊपर से ये वाला पार्ट तुम्हारे बोर्ड्स में नहीं है क्योंकि मुझे रिडक्शन पढ़ाना था, मतलब प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल, तो उसमें ये एक इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है, इसीलिए ये वाली पार्ट बताया है, ठीक है। अभी हम लोगों ने Carbonyl Compounds के रिडक्शन से अल्कोहल्स बनाना शुरू किया था। तो पहला हमने एल ए एच और N A B H four वाले पार्ट से अल्कोहल को फॉर्म कर लिया। दूसरा ये वाला जो मेथड था बीबी रिएक्शन, इस वाली चीज़ से हम लोगों ने इसको फॉर्म कर लिया। अब जो नेक्स्ट चीज़ है ना हम लोग इसमें करेंगे, तीसरा पार्ट जो हम लोगों का रहेगा, जैसे हम लोग Carbonyl Compounds की मदद से ही, ठीक है, अल्कोहल को फॉर्म करेंगे, वो भी तुम्हारा एक रिड्यूसिंग एजेंट ही रहेगा। अब वो वाला जो रिड्यूसिंग एजेंट है, वो वाली जो रिएक्शन है वो रहेगी तुम लोगों की कैसा है, जो जितनी भी बची कुछ रिएक्शंस रह गई हैं, वैसे शॉर्ट फॉर्म में उसे हम लोग कहते हैं एम पी वी रिएक्शन, ठीक है। नाम मैं तुम्हारा उसका लिख दूंगी, बट हम लोग इसे पढ़ेंगे एम पी वी रिएक्शन। ये रिएक्शन स्पेसिफिकली अल्डिहाइड्स के रिडक्शंस के लिए ही यूज होती है और कीटोन्स के रिडक्शन के लिए, ठीक है, एकदम स्पेसिफिकली बहुत ही ज़्यादा। इसमें जो Carbonyl Compounds में आ, हम लोग जो रहते रहते हैं, ये क्या करता है, ये इतना स्पेशल है कि अगर आपके Carbonyl Compound में कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड दिख जाए या कोई नाइट्रो ग्रुप दिख जाए, ठीक है, तो ये क्या करता है, उनका भी रिडक्शन कर देता है, ठीक है। हम लोग जो नेक्स्ट मेथड पढ़ेंगे वो नेक्स्ट मेथड रहेगी एम पी वी। ये मेथड भी तुम्हारे बोर्ड्स में नहीं है, लेकिन मेरे को जहाँ तक याद आ रहा है जो तुम्हारी पुरानी बुक थी उस पुरानी बुक में ये एम पी वी करके था, अल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स वाले चैप्टर में था, तो मैं उसको यही बता दे रही हूँ ताकि यहाँ से प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल में आ जाए, और जब तुम अल्डिहाइड एंड कीटोन्स का चैप्टर करोगे तो वहाँ वो उसकी रिड्यूसिंग वाले पार्ट में आ जाएगा, रिडक्शन वाले पार्ट में, ठीक है। सो एम पी वी नेक्स्ट रहेगा, उसके बाद फिर हम लोग वो हाइड्रोजनेशन वाला पार्ट करेंगे, ठीक है। फिर अदर्स मैं तुम लोगों को उस हिसाब से बताती जाऊंगी।